तो गाइस, पिछले कुछ समय से मुख्य रूप से पंजाब और हरियाणा के किसान मोदी सरकार द्वारा लागू किए हुए कृषि विधेयक का विरोध कर रहे हैं और इसके पीछे उनका तर्क यह है कि ये सभी तीनों विधेयक जो हैं वो किसानों को बर्बाद कर देंगे। हालांकि एक लंबे समय से ये जो आंदोलन है ये काफी शांतिपूर्ण रहा, भले ही किसानों ने दिल्ली के सीमा से सटे हुए हाईवेज पर कब्जा कर लिया है, उन पर बाकायदा एक गांव जैसा माहौल तैयार कर दिया है, लेकिन फिर भी ये आंदोलन अब तक बेहद शांतिपूर्ण रहा है। लेकिन दोस्तों, आज 26 जनवरी वाले दिन दिल्ली के अंदर जो कुछ भी हुआ, जो कुछ भी लोगों ने और इस पूरे देश ने देखा, बल्कि मैं कहूंगा कि पूरी दुनिया ने देखा, क्या वाकई में कहीं ना कहीं इस शांतिपूर्ण आंदोलन की इमेज को नुकसान नहीं पहुंचाएगा? कोई भी बिल हमारे देश में जब लागू होता है दोस्तों, वो तभी लागू होता है जब उसे लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति से मंजूरी मिल गई हो। अब क्योंकि भारत एक विशाल लोकतांत्रिक देश है, इसलिए यहाँ पर पक्ष भी हो सकता है, विपक्ष भी हो सकता है। ऐसा जरूरी नहीं है कि सब चीज सबको पसंद आए। लोगों को अपनी बात कहने का पूरा हक है और शांतिपूर्ण आंदोलन करना भी बेहद जरूरी है। इस बात से भी कोई दो राय नहीं है कि हमारे आम जनमानस में किसान के प्रति एक बेहद शिष्टाचार और बेहद प्रेम जैसा मन के अंदर व्यवहार होता है। किसानों की समस्या ये पूरा देश जानता है, लेकिन जिस तरीके से किसान आंदोलन की आड़ में ये आज जो कुछ भी हुआ दिल्ली के अंदर, बसों को तोड़ना फोड़ना, नारेबाजी करना, पुलिस के ऊपर हथियार उठाना, तो ये सब कहीं ना कहीं आपको लगता है कि इस गरिमामय आंदोलन को क्षति पहुंचाएगा। क्या आप ये मानते हैं कि किसान आंदोलन अब अपने रास्ते से भटक चुका है? कहीं इसका इरादा अब सिर्फ मोदी विरोध तो नहीं रह गया है? दोस्तों, ये एक गहरा विषय है जिसके ऊपर लंबे रूप से बहस की जा सकती है। बहरहाल जो कुछ भी हो, लेकिन अगर ये किसान आंदोलन से जरा भी फायदा किसानों को मिलता है तो ये बहुत अच्छी बात है, और अगर किसान बिल से भी किसानों को थोड़ा भी फायदा मिलता है तो ये भी बहुत अच्छी बात है। अब यहाँ पर सवाल ये उठता है कि इस चीज को सही या गलत को समझे कौन और समझाए कौन। आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा और ये बात जरूर लिखिएगा कि किसान आंदोलन अपने रास्ते से भटका है या नहीं। मुझे आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा बेसब्री से। चैनल के साथ बने रहिएगा। जल्दी मुलाकात करते हैं आपसे लेटेस्ट सब्जेक्ट पर। अपना ख्याल रखिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye.